जै माताती दोस्तों, मैं हूँ राजन तिबारी और आप देख रहे हैं जोतिश मंत्र कल यानि की गुरुबार को नौरात का प्रथम दिन है पहला नौरातर कल है यानि 7 अक्टुबर गुरुबार को इस पूरी नौरातर के दोरान मा के 9 रूपों की पूजक की जाती उसमें से पहला जो रूप है वो है शेल पुत्री का शेल पुत्री क्यों नाम पड़ा क्योंकि शेल यहने की होता परवत तो परवत राज हिमाले के घर इनका जर्म हुआ था इस कारण से इनका नाम शेल पुत्री पड़ा शेल यहने परवत पुत्री यहने उनकी पुत्री शेल की पुत्री इसलिए इनका नाम शेल पुत्री पड़ा है इनकी जो सबारी है वो नंदी है इनके दाहिने हाथ में त्रिशूल और बाय हाथ में कमल का फूल विद्यमान होता है महिला को माशेल पुत्री का पूजन बिशेश रूप से करना चाहिए क्योंकि दामपत्य जीवन में मदूर्टा बनी रहती है और घर के जो कश्ट होते हैं कलेश होते हैं इससे नहीं होते अगर सभी महिलाए माशेल पुत्री की पूजा आराधना करती है तो अब इनकी पूजा करनी कैसी है बो मैं आपको बता देता हूँ माशेल पुत्री को सफेद बस्तु बहुत प्री है इसलिए इने सफेद फूल और सफेद वस्त अरपन करना चाहिए और साथी सफेद बर्फी का भोग लगाना चाहिए ऐसा करने से कुवारी कन्या को मन पसंद वर मिलता है साथी नकरात्मक शक्तियों का नाश करने के लिए पान के पत्ते पर लोंग, सुपारी, मिश्री रखकर माशेल पुत्री को अरपित करना चाहिए अब मैं आज आपको एक बिशेस उपाय बता रहा हूँ जो पहले दिन के लिए उपाय है यानि कि जो फर्स डे है उसी दिन आपको ये उपाय करना है उपाय क्या है कि एक सावुत पान लेना है उस पान के पत्ते पर 27 फूलदार लोंग रखना यानि लोंग जिसमें उपर वो लगा रहता है पूरी-पूरी लोंग लेना है किती लेना है 27 लोंग लेना है तथा मा के सामने घी का दीपक जलाकर और सफेद आसन पर उत्तर दिशा की और मुख करकर बेड़ जाना है यहने के एक पान का पत्ता लेना है उसको पर 27 फूलदार लोंग रखना है घी का दीपक जलाना है माके सामने और सफेद आसन पर उत्तर दिशा की तरफ मुख करकर बेड़ जाना है और एक मंत्र है ओम शेल पुत्राय नमा इस मंत्र का 108 वार जाब करना है वो सारी चीज सामने रखी रहेगी और आप मा पर जाब करोगे जाब करने के बाद लोगो कलावे में जो हम हाथ में कलावा बांते हैं उस कलावे में आपको सताइस लोगो मनना है एक-एक करके तो उससे क्या होगा एक माला बन जाएगी और वो माला जो है आप माभगवती को यानि माशेर पुत्री को अर्पट कर दीजे ऐसा करने से अगर आप ऐसा करते हैं तो आपके जो कारे हैं आपके जितने भी प्रकार के कारे हैं वो उसमें आपको सफलता मिलेगी और बहुत जल्दी आपके काम बनने लगेंगे जो भी आपने मनोकामना मंगी है वो मनोकामना भी इससे पूरी होगी तो ये था नवरात्री के प्रथम दिन याने मा शेल पुत्री की अराधना, पूजा या किस प्रकार से भोग लगाना चाहिए हम कल बात करेंगे मा के दूसरे रूप याने ब्रह्मचार्णी रूप की आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो प्रीज से लाइक कीजिए शेर कीजिए और मेरे से जोतिशमन को सब्सक्राइब कीजिए आज के लिए वेसे इतना ही मिल तक नहीं वीशे कसा तब तक आप रही खुश और मुझे दी जा गया जाहिए